दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं पीतम भाई का और कुछ मछलियों का कलेक्शन है वो सब दिखाऊंगा। ऑलरेडी पीतम भाई का एक फार्म है जिसके ऊपर मैंने वीडियो बना दिया है। फार्म बोल सकते हो या फिर हॉबी भी बोल सकते हो, क्योंकि वो एक बच्चा है और हॉबी के लिए काम करता है, मगर उसका एक हॉबी करते करते बड़ा सा फार्म हो चुका है, ठीक है। तो उसके फार्म में अभी betta fish का ब्रीडिंग करवाने के लिए मैंने गया था, ठीक है। तो उसने बोला कि आप betta fish breeding में माहिर हो तो मेरा कुछ मेल और फीमेल ब्रीडिंग के लिए रेडी है, तो तुम ब्रीडिंग के लिए बैठा दो उसे। तो मैं जाके ब्रीडिंग के लिए सबको बैठा दिया, ठीक है। तो किस तरह से ब्रीडिंग के लिए बैठा है वो सबको ही दिखाऊंगा, क्या क्या मैंने यूज़ किया है उस पानी में, और ऐसे में डायरेक्ट मेल फीमेल को क्यों छोड़ रहा हूँ वो सब कुछ आज की इस वीडियो में दिखाऊंगा। और दोस्तों स्नेल की खेती किस तरह से किया जाता है, यानी कि स्नेल जो घोंघा होता है अपने टैंक में अगर बढ़ाना चाहते हो, जो कि बहुत अच्छा क्लीन करता है टैंक को, तो अपने टैंक में अगर स्नेल पूरा भर देना चाहते हो तो किस तरह से आप भर पाओगे वो भी दिखाऊंगा। जो वीडियो में देख रहे हो वो सब स्नेल का अंडा है, ठीक है। तो वो सब कुछ दिखाऊंगा और betta fish का बहुत सारा फ्राई है वो भी दिखाऊंगा। तो आज का ये वीडियो एंड तक देखना। तो चलिए दोस्तों सीधा ये वीडियो शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, जो मेल है उसको छोड़ दूंगा, ठीक है। जो ब्रीडिंग के लिए रेडी मेल है उसे छोड़ दूंगा, मगर उससे पहले पानी रेडी करना पड़ेगा। अब पानी रेडी करने के लिए मैं क्या किया दोस्तों, जो आलमंड लीफ होता है हमारा सस्ता आलमंड लीफ, ये एक तरीके का बादाम का ही पत्ता होता है, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, ठीक है। ये बांग्ला में बास्को बादाम बोलते हैं, तो इसका जो पत्ता है वो आलमंड लीफ जैसा ही काम करता है। तो ये मैंने डाल दिया अच्छे से धो के। धो के डालने के बाद दोस्तों मैंने मेल को भी डाल दिया। और ये कौन सा मेल है आप लोग कमेंट करके बताओ, ठीक है। मैं नहीं बताऊंगा ये कौन से स्पीसीज़ का मेल है, आप लोग कलर देख के बताओ, ठीक है, ये कौन सा मेल है। और इसके साथ फीमेल भी छोड़ दूंगा। तो डायरेक्ट मैं मेल फीमेल क्यों छोड़ रहा हूँ, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम है, betta fish ज़्यादा लड़ाई झगड़ा करेगा नहीं, ठीक है। गर्मी के मौसम में जब पानी हीट रहता है, हीट मतलब उबालने जैसा हीट नहीं, मतलब पानी का टेम्परेचर जब ज़्यादा रहता है, मछली का मेटाबॉलिज्म यानी कि खाना खाने का और खाना हज़म करने का शक्ति भी ज़्यादा होता है, ठीक है। उस टाइम पे अगर मेल फीमेल को देखेगा उसे मारेगा या फिर उसके सामने जाके फ्लेयर करेगा। मगर अभी सर्दी का मौसम है इसलिए मछली ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता है, ठीक है। जैसे कि हम लोग सर्दी के टाइम क्या करते हैं, कंबल वगैरह ओढ़ के एक जगह पे सो जाते हैं। मछली तो कंबल वगैरह ओढ़ नहीं सकता है, मगर फिर भी मछलियाँ क्या करता है, अपना जो एक्टिविटी होता है वो काम कर देता है, ठीक है। घूमना फिरना कम कर देता है, एक जगह पे बैठा रहता है। तो इसलिए सर्दी के मौसम में मैंने डायरेक्ट मेल फीमेल को छोड़ दिया। मेरे को पता है कि मेल फीमेल फाइट नहीं करेगा, ठीक है। मगर आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत करना। आप लोग नॉर्मली जैसे ब्रीडिंग करवाने के लिए मैंने बोला है, मेल फीमेल को पहले इंट्रोड्यूस करो उसके बाद छोड़ो, ठीक है। एक कांच के बॉटल में फीमेल को रख के मेल का जो टैंक है उसमें डुबा के रखो, उसके बाद एक दिन बाद फीमेल को छोड़ो, वरना आपका मेल फीमेल को काट सकता है या फिर मार भी सकता है, ठीक है। आप लोग देख के ये सब काम करना। और ऊपर से मैंने थोड़ा हॉर्नट भी डाल दिया, ये हॉर्नट मेनली क्या काम करते हैं दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये जब बच्चा हैच हो जाता है, हैच हो जाने के बाद जो बच्चा है वो सीधा तैर नहीं पाता है, ठीक है, वो फ्रीली स्विम कर नहीं पाता है। इसी वजह से दोस्तों जो हॉर्नट है उसके बीच में जाके वो बच्चा अटक जाता है और बच्चा जो है वो नीचे गिरता नहीं है, इसके वजह से बच्चा बच जाता है, ठीक है। और अभी ये जो पत्त मतलब पेड़ पौधे वगैरह देख रही हो, पीतम भाई का ये कलेक्शन है, उसको पेड़ पौधे फूल पत्ती का भी शौक़ है और उससे मेरे को थोड़ा सा मतलब पेड़ पौधा मिला है, वो भी मैं आगे दिखाऊंगा, ठीक है, कौन कौन सा पेड़ पौधा मैंने लगाया है फूल पत्ते के लिए, तो वो सब दिखाऊंगा। और जो थर्मोकोल का पीस है वो थर्मोकोल का पीस मैंने इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि थर्मोकोल के पीस में पीस के नीचे betta fish जो है वो बबल नेस्ट बनाएगा, ठीक है। और उस बबल नेस्ट में ही पता है आप लोगों को, वो उसमें फीमेल अंडा डालता है, वो तो आप लोगों को पता ही है। और हमेशा दोस्तों मैं हर एक वीडियो में बोला है कि जो ब्रीडिंग टैंक है उसको ढक के रखो, ठीक है। कभी भी ब्रीडिंग टैंक को ओपन मत रखो, ओपन रखोगे तो डायरेक्ट सनलाइट गिरेगा या फिर किसी भी तरीके से मछली अगर डर जाएगा तो मछली अपने अंडों को खुद खा जाएगा, ठीक है। हमेशा ढक दो, ठीक है। आपके हिसाब से अगर आपके पास जो भी मौजूद है वो डाल के ढक दो, जैसे कि मैंने यहाँ पे टाइल लगा के ढक दिया, तो आप किसी भी तरीके से ढक दो, ठीक है। और ये जो टैंक देख रहे हो दोस्तों, इस टैंक में मिक्स है, ठीक है, मिक्स मॉली के साथ मिक्स भी, बेटा भी मिक्स है। तो इसमें देख सकते हो मॉली फिश वगैरह के साथ betta fish भी है। बहुत सारे लोग बोलता है कि मॉली फिश के साथ betta fish रहता नहीं है, ये बात सही है, ठीक है, रहता नहीं है, मगर आप अगर थोड़ा सा हाइडिंग प्लेस दे दोगे और जो हॉर्नोट वगैरह है, जो प्लांट देख रहे हो इसे हॉर्नोट बोलता है, तो ये अगर डाल दोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। और मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है, नॉर्मली आप लोग betta fish के साथ कोई और मछली रखने के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा, फिर भी अगर आप रखना चाहते हो तो हाइडिंग प्लेस डाल दो। बाकी दोस्तों जितना भी थर्मोकोल का पीस उठाया जा रहा है आप लोग देख लो, सभी के नीचे स्नेल यानी कि जो घोंगा है उसने अंडा दिया है, ठीक है। मैं आपको डिटेल में दिखा देता हूँ, ये जेली जैसा जो दिख रहा है लंबा लंबा, यही स्नेल का अंडा है। इससे ही छोटा छोटा स्नेल निकलेगा, उससे ही आपका टैंक पूरा भर जाएगा, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ थोड़ा सा प्लांट वगैरह डाल दो, जो कि स्नेल उसके ऊपर जमा हुआ जो एल्गी होता है उसको खाएगा, और स्नेल छोड़ दो, ठीक है। छः सात स्नेल छोड़ दो और वेट करो, एक दो महीने के अंदर आपका जो टैंक है स्नेल से भर जाएगा, ठीक है। यह स्नेल जो है यानी कि जो घोंगा है बहुत ही अच्छा काम करता है टैंक को क्लीन रखने में, ठीक है। इसका जो पानी है देखो, पानी पूरा क्रिस्टल क्लियर है, ठीक है, कांच जैसा क्लियर है, मगर पानी के नीचे देखो गंदगी है, क्योंकि दोस्तों पानी जो है वो बदला नहीं गया है दो महीने तक, मगर मछली पूरा एक्टिव है, मछली हैप्पी है, क्योंकि जिस जगह पे मछली है उस जगह के मतलब उस पानी में कोई भी गंदगी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नीचे गंदगी है। तो वो नीचे का जो गंदगी है वो स्नेल जाके थोड़ा थोड़ा करके खाता है और ऊपर का मतलब ऊपर के ऊपर की तरफ वो जो मैला होता है, जो गंदगी होता है, उसको आने नहीं देता है, ठीक है। अगर स्नेल नहीं रहता तो पानी पूरा क्लाउडी हो जाता, ठीक है। इस टैंक में बहुत सारा स्नेल है, अगर गिनती करने जाऊंगा तो 300 से भी ज़्यादा स्नेल है, ठीक है। पेड़ के मतलब जो प्लांट है उसके नीचे, जो पॉलीथीन का प्लास्टिक है उसके आसपास बहुत सारा स्नेल है, ठीक है। मैं अगर उठा के दिखाता तो आप लोगों को पता चलता। तो आप अपने टैंक में भी दोस्तों जितना हो सके स्नेल डाल देना, मगर ब्रीडिंग से पहले स्नेल मत डालना। अगर ब्रीडिंग से पहले स्नेल डालोगे तो बबल नेस्ट में से जो अंडा बबल नेस्ट में मेल रखेगा वो सारा का सारा अंडा स्नेल खा जाएगा, ठीक है। जी हाँ दोस्तों, स्नेल अंडा भी खाता है। स्नेल जो है वो अंडों को खा जाता है। जब अंडा जो है वो हैच नहीं होता है, अंडा तो भाग नहीं पाता है, तो उस उस टाइम पे स्नेल जो है वो खा जाता है, ठीक है। तो ब्रीडिंग से ब्रीडिंग के बाद डालो, ब्रीडिंग के बाद जब जो बच्चा है वो फ्रीली स्विम करने लगेगा उसके बाद डालो, ठीक है। ये बात मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि आपका नुकसान हो सकता है इससे। तो अभी भी इसमें बहुत सारा मछली है। ये सेकंड सेकंड टैंक है, ठीक है। ये सेकंड टैंक में जो है वो डाम्बो यार के साथ मूनटेल का क्रॉस किया गया मछली है। तो कुछ कुछ मछली में डाम्बो यार भी निकला है, कुछ कुछ मछली में एक साइड पे डम्बो भी निकला है, ठीक है। तो ये एक्सपेरिमेंट किया था हमने, मगर एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा अनसक्सेसफुल हुआ है। फिर भी मछली जो है वो आ, मतलब अच्छा निकला है, ठीक है। मछली का क्वालिटी ठीक ठाक निकला है। बस एक दो मछली में क्या हुआ है, एक साइड का जो डम्बो है वो मतलब एक साइड का जो आ, फिन है वो बड़ा हो गया है, एक साइड का फिन जो है वो छोटा रह गया है, या फिर एक साइड का फिन जो है वो कलर आया है वाइट कलर, और दूसरा साइड का जो फिन है वो पूरा ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। तो betta fish का क्रॉस ब्रीडिंग करवाने पे दोस्तों ऐसा ही होता है, ठीक है। डाम्बो यार के साथ डाम्बो यार वाला फीमेल ही लगाओगे तो जो हंड्रेड परसेंट बेबी है वो डाम्बो यार निकलेगा। मगर हमारा जैसा खुराफती करके अगर आप डाम्बो यार के साथ ओ एच एम का डालोगे तो इस तरह का बच्चा निकलेगा, ठीक है। फिर भी हमारा जो है ज़्यादातर बच्चों में डाम्बो निकला है, कुछ कुछ बच्चों में सिर्फ डम्बो नहीं निकला है, ठीक है। और मैंने बोला था ना दोस्तों, बहुत सारा ड्राइंग जो है वो मेरा कुछ स्टूडेंट ने किया था, तो आप लोग ये देख के बताना, ठीक है, ये ड्राइंग कैसा है। तो आप लोग ऐसा ड्राइंग का भी बनाए हो या फिर नहीं, आप लोग बताना, क्योंकि मैं तो जब छोटा था बहुत सारा ऐसे ड्राइंग बनाता था betta fish का, ठीक है। मैं दिखाऊंगा, मैं जो ड्राइंग बनाया था मैं वीडियो में आगे दिखाऊंगा, ठीक है, मेरा कैसा ड्राइंग था। और मेरा जो स्टूडेंट है अभी मेरे पास पढ़ने आता है तो उसके नोटबुक में मैंने देखा उसका ड्राइंग है, ठीक है। पिछले वीडियो में भी मैंने थोड़ा सा ड्राइंग दिखाया था, तो जो लोग पिछला पिछला वीडियो देखा है उनको पता है। और ये मेरा वो बुक है जिस बुक में मैं मतलब जिस बुक से मैंने मछलियाँ पालना स्टार्ट किया था, ठीक है। तो इस बुक में थोड़ा बहुत लिखा है, मगर इस बुक में जो लिखा है वो मेरे को बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया था। और यहाँ पे देख सकते हो <laughs> मेरा ड्राइंग का मतलब क्या गंदा ड्राइंग है, ठीक है। मतलब ये मैंने ड्राइंग किया था जब मैं आ, क्लास फाइव में था शायद से, फाइव में या फिर सिक्स में, ऐसा उम्र था, तो तब मैंने ये ड्राइंग किया था, ठीक है। अब एक बार मेरा ड्राइंग का हालत देखो और हैंड राइटिंग देखो, हैंड राइटिंग बहुत गंदा था, मतलब अभी भी गंदा ही हैंड राइटिंग तो वैसा ही था। और इसमें देखो भाई समोसे की चटनी, भाई समोसे खाते खाते बुक का हालत थोड़ा सा ख़राब है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत पुराना टाइम से मेरे पास है, तो थोड़ा सा इधर उधर हो चुका है। और इस बुक का अगर रिव्यू चाहते हो, जो बंगाली लोग हैं यानी कि जो बांग्ला है, बांग्ला में बात करता है, तो उनको तो ये बुक का रिव्यू मैं दे सकता हूँ। अगर हिंदी में जो लोग बात करते हो, जिसका मदर लैंग्वेज हिंदी है, उनको अगर इस बुक के बारे में कुछ जानना है दोस्तों, मैं एक रिव्यू ला सकता हूँ, ठीक है, पूरा बुक का। तो आप लोग कमेंट करके बताओ इस बुक के बारे में एक रिव्यू चाहते हो या नहीं। बाकी इस बुक की बात की जाए दोस्तों, उतना ज़्यादा डिटेल में कुछ नहीं है, ठीक है, थोड़ा बहुत लिखा हुआ है, मगर फिर भी दोस्तों जो लिखा हुआ है अगर आप लोगों को जानना है तो बताओ, मैं इस बुक को पढ़ के एक वीडियो बना के आप लोगों से शेयर कर दूंगा, ठीक है। तो ये वाला वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग ज़रूर से बताना, और ये वाला वीडियो अगर अच्छा लगा है एक लाइक कर देना, ठीक है। हर एक वीडियो में 100 लाइक का टारगेट रहता है, तो लाइक कर देना। और अगले वीडियो में कल के जो कल जो वीडियो आने वाला है उस वीडियो में एक सरप्राइज़ है, ठीक है। जो लोग यूट्यूबर बनना चाहते हैं उनके लिए एक सरप्राइज़ है, तो वो वाला वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही था, देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Till then be safe from corona virus, bye bye.